इस मुवी के तीसरे पार्ट के शुरुवात में हम देखते हैं कि डॉम के अंदर इस शहर के लोगों का आज चौथा दिन है। तो उसका पती गायब हो जाता है और हैरेत का हाथ डोम पर पढ़ जाता है तभी उसको जोर का जटका लगता है और उसका लिवर पेन वही पर शुरू हो जाता है। वह एंजी को अपने बेटी की तरहे प्यार करती थी। वह रोस के रेस्टोरेंट में जाकर देखती है कि रोस की लाश अभी भी वही पड़ी हुई है। और दोनों मिलकर उसके शरीर को दफनाने लगते हैं। अब लिंडा और जूनियर रोस के कातिलों के तलाश में निकलते हैं। जूनियर उन्हें मार डालना। चाहता है क्योंकि उन गुंडों ने एंजी को भी मारने की कोशिश की थी। पर लिंडा कहती है कि बेवज़ वाइलेंस नहीं करना चाहिए। फिर ओली नाम का एक किसान को दिखाते हैं जिसके पास एक पानी का कुआ हैं। जिससे वह पूरे शहर के लोगों को पानी दे सक पर जिन और ओली ने मिलकर सौदा किया था कि ओली लोगों को पानी देगा और बदले में जिन उसे प्रोपेन देगा। लेकिन अब ओली जिन से कहता है कि इस स्टोरेज का सारा प्रोपेन मेरा है और तुम्हारा इस पर कोई हक नहीं। जब जिन उसके स्टोरेज पर जाता तो उसका एक आदमी जिनको रोक देता है, फिलहाल तो जिन चला जाता है, लेकिन वो इतना प्रोपेन यूँ ही नहीं छोड़ने वाला है, डूसरी ओर जॉय और नोरी डोम के साथ कनेक्ट होने की कोशिश करते हैं, जॉय का कहना है कि ये डोम एक एटॉम की तरह है, यानि इ लेक्ट्रॉन्स है, लेकिन इसका में पार्ट यानि नुकलियस इसके बीच में होगा, और दोनों नुकलियस की तलाश में शहर के बीच एक खेट में पहुँचते हैं, उनके साथ एक कुटा भी होता है, जो उन्हें गाइड करता है, जैसे ही वे डोम के बिलकुल बीच में पहुचते हैं, तो अचानक कुटा डर कर भागने लगता है, दूसरी और जूलिया हैरैद को हॉस्पिटल लेकर जा रही होती है, तभी रोस के कातिल उन्हें रोक लेते हैं, हैरैद दर्द के मारे चिलाने लगती है, लेकिन वो, गुंडे इनका सारा पेट्रोल चुराने लगते हैं, तभी बारवी वहाँ पर आता है, और गुंडों को भगाता है, ये दोनों हैरैद को जॉय के घर ले जाते हैं, जहां अब एलिस रहने लगी है, असल में इस वक्त शहर में यही एक अकेली डॉक्टर है, इसलिए हैरैद को यहाँ पर लेकर आए थे, अब और कै को छूते हैं, तो एलिस उनके सामने आती है, और हाथ उठाते ही वह गायब हो जाती है, नोरी को लगता है कि उसकी मा मुसीबत में है, इसलिए वह तुरंत घर भाग कर आती है, यहां ओली जिन से मिलता है, और बताता है कि मैं तुम्हें मना नहीं करना चाहता था, लेकिन इस शहर के लोग मुझे हमेशा तुम से कम समझते हैं, इसलिए मैं उनको दिखाना चाहता हूँ, कि मैं भी उतना ही पावरफुल हूँ और मेरे कुए के बिना उन्हें पीने का, पानी भी नसीब नहीं होगा, दूसरी ओर लिंडा और जूनियर उन दोनों गुंडों को गि और उसका नाम है एलिस रखती हैं, क्योंकि एलिस के बिना उसकी डिलिवरी नहीं हो पाती पर तभी एलिस को हाट एटैक आ जाता है, अब रात को डोट, प्रोपेन स्टोरेज का गार्ड ट्रक में प्रोपेन लोड कर रहा होता है, और तभी जिम ट्रक पर सुट करके ब्ला अब नोरी अपनी मा की ऐसी मौत सह नहीं पाती, और डोम से कहती है कि मेरी मा को लोटा दो फिर अगली सुबहर, बार भी एलिस के शरीर को डफनाने के लिए गड़ा खोता है, यहां रोस की मौत के बाद एनजी उसके रेस्टोरेंट को चलाना चाहती है, क्योंकि जिम इस शहर के लोगों को भूखा मारने पर उतर आता है, अब जिम लिंडा और बार्बी को शहर के कानून के बारे में बताता है, जिसमें इमर्जिंसी के वक्त किसी की भी प्रॉपर्टी जब्त की जा सकती है, इसलिए वह पुलिस पोर्स से रिक्वेस्ट करता है कि वह ओली के फ लेने के लिए ओली के साथ मिल जाता है और बाकी लोग स्टेशन वापस आ जाते हैं। इस पर जूलिया शौक हो जाती है और दोनों जल्दी वापस घर लोट आते हैं। अब जिम की पीट पीछे बार्बी और लिंडा पानी को डाइवर्ट करने का प्लान बनाते हैं। और फार्म पर ओली जूनियर को जिम के खिलाफ भड़काता है और कहता है कि तुम्हारी मा का एकसीडेंट नहीं हुआ था बलकि उसने खुद अपनी कार क्रेस की थी। फिर जूनियर को तो अपने पिता पर बहुत गुस्सा आता है कि उसने ये बात जूनियर से क्यों छुपाई। कुछ समय बाद बार्भी ओली की फाम पर एक सप्लोजन क्रियेट करने की कोशिश करता है जिससे पानी की बहाव को डाइवर्ट किया जा सकेट पर इतने में जिम अपनी आदमी लेकर आता है और ओली के आदमियों के साथ उनका शूट आउट होता है इसी दौरान बार्भी एक सप्लोजब को सेट करता है और जब वह फटता है तो पानी बड़ी आसानी से डाइवर्ट होकर बहने लगता है तभी जूनियर अपने पिता के सर पर मार कर उसे नीचे गिरा देता है फिर ओली के आदमी उसका साथ छोड़ देते हैं क्योंकि आब उन्हें यहाँ पानी नहीं मिलने वाला और ओली जूनियर को गन दिखा कर उसके पिता को मार डालने को कहता है पर जूनियर जीन से पूछता है कि आपने मेरी मा के मौत के बारे में जूट क्यों बोला जिम कहता है कि मैं तुम्हें दुखी नहीं करना चाहता था क्योंकि तुम चाहे मुझ से कित देर बाद बार्बी जिन से मिलने उसके ओफिस जाता है और बार्बी को बड़ा गुस्सा आता है क्योंकि शुट आउट की वजह से पांच आदमी मारे गए पर जिन को इसकी कोई फिक्र नहीं है फिर बार्बी रिलाइज करता है कि जिन सिर्फ अपनी लीडर्शिप को बचा आदमी को शुट कर दिया है हालां कि वह एक ड्रग एडिक्ट को शुट करना चाहता था जो बिना पर्मिशन के तेड की प्रॉपर्टी पर घुस आया था फिर बार्बी तुरंत वहां पहुँचता है ड्रग एडिक्ट बताता है कि लेस्टर मुझे रिप्चर नाम का एक बेचता था लेकिन पिछले कुछ दिनों से मुझे ड्रग नहीं मिला है फिर ये सुनकर बार्बी और लिंडा बिलकुल शौक हो जाते हैं कि लेस्टर सिर्फ अंतिंग संसकार ही नहीं करता था बलकि तीन एजर्स को ड्रग का आदी बना रहा था वे तुरंत लेस्टर के घ एंजी से मिलने रेस्टोरेंट जाता है वह अब भी यही समझता है कि डोम की वजह से ही एंजी उससे दूर रहना चाहती है तभी अचानक एंजी को दोहरा पड़ता है और वह कहती है कि पिंक स्टार्स नीचे गिर रही हैं फिर कहानी के इस पॉइंट पर एक नई अंदर आती है जिसका नाम मैक्स होता है और ये बहुत बड़ी बिजनेस वुमेन है और जिनको प्रोपेन सप्लाई करने वाली में डीलर है जिस दिन शहर में डोम गिरा था उस दिन ये जिन से मिलने आई थी और तभी से ये पुराने घर में रह रही है लेकिन अब वह शह जाती है जब जूनियर सच में उसे घर छोर देता है और कहता है कि जल्द ही सब कुछ ठीक हो जाएगा घर में जूलिया और बच्चे उस अंडे के गायब होने के बारे में डिसकस कर रहे होते हैं तभी एनजी आकर बताती है कि उसे दोहरा पड़ा था तब उन्हें यकीन ह हो जाता है कि इन तीनों को किसी स्पेशल काम के लिए चुना गया है तभी नोरी एंजी के पीठ पर एक तितली की टैटू देखती है जो बिलकुल डोम पर चिपकी हुई तितलीयों की तरह है पर बाकी लोग इस बात को सीरियसली नहीं लेते और अब शेहर के लोगों को सभी के गंस वापस लेना चाहता है लेकिन वह जानता है कि लोग जोर जबरदस्ती से नहीं मानेंगे इसलिए वह अनौंस करता है कि जो भी अपनी गं स्टेशन में जमा करेगा उसे एक्स्ट्रा खाना और पानी मिलेगा जंगल में जॉय और नोरी अपने कुत्ते को लेकर फिर से एक बार अंडे को ढूंडने निकलते हैं और NG पुलिस स्टेशन जाकर जूनियर से मिलती है और इस डोम के बारे में पूछती है क्योंकि जूनियर अकसर कहां करता था कि डोम की वजह से NG अजीब बिहेव कर रही है फिर वह NG को अपने घर लेकर जाता है और कहता है कि उसकी मा एक आर्टिस्ट थी और एक दिन उसे एक अजीब सपना आया था जैसे उसकी मा ने पेंट किया था उस सपने में जूनियर एक पहाड पर खड़ा था और आसमान से पिंक स्टार्स गिर रहे थे फिर दूसरी ओर रेस्टोरेंट में शहर के कई लोग अपनी गं और बच्चे मर गए थे और अब वह जीना नहीं चाहता और खुद को शुट करने वाला होता है फिर जिम उसको रोकता है और समझा बुझा कर उसे हॉस्पिटल में भेज देता है इसी दौरान लिडा पता लगाना चाहती है कि आखिर इतना सारा प्रोपीन कौन और वह प्रोपेन स्टोरीज पर जाकर CCTV फुटेज चेक करती है तो पता चलता है कि मरे हुए इंस्पेक्टर सेरीफ और मैक्स के बीच कोई डिलिंग हुई थी लेकिन वह विश्वास ही नहीं करना चाहती है कि इंस्पेक्टर सेरीफ बुढ़ा आदमी था दूसरी और मैक् है लेकिन बार्वी को उसके साथ काम करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है क्योंकि बार्वी और जिनको मैक्स की हर बात माननी पड़ती है क्योंकि वह इनकी सारे बुरे काम के बारे में जानती है और किसी भी वक्त इनके पोल खोल सकती है जब बार्वी और मैक्स अकेले होते तो वह कहती है मैं जूलिया को बता दूंगी कि तुमने उसके पती पीटर का खून किया है। तो पता चलता है कि इनके हाथ चाबी की तरह उसको खोल सकते हैं। लेकिन लौक को खोलने के लिए उन्हें और एक इनसान की जरूरत है जिसकी मदद से ये लौक खोल सकता है। और इसी के साथ इस मूडी का तीसरा पार्ट यहीं पर खत्म हो जाती है।